Hello friends, welcome to our channel share market solution 24 into seven में आपका स्वागत है। और आज हम लोग जिस शेयर के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं वो है Greaves Cotton का। और ये शेयर जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल segment का एक बहुत अच्छा अच्छा मेंबर है। इसको यदि आप इलेक्ट्रिक व्हीकल का आप एक पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं तो इसको इग्नोर नहीं कर सकते, ये मेरा मानना है। क्योंकि देखिए बिना ये जो कंपनी है वो काम करती है जिस फील्ड में, वो इलेक्ट्रिक व्हीकल के थ्री व्हीलर टू व्हीलर्स के में काम करती है और अच्छा खासा मार्केट शेयर भी रखती है ये कंपनी। और हाल के दिनों में कुछ न्यूज आए हैं, मैंने इसके पहले भी एक वीडियो इस पे बनाया है, वो आप एक बार देख लीजिएगा। और जो लोग नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना जरूर मत भूलिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि इस तरह के वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए। यदि आप मेरा देखेंगे, जो भी मैंने चार शेयर रोज देता हूँ, यदि आप उसको अच्छे से स्टडी करें और नेक्स्ट मार्केट में उसका जो रिटर्न देखेंगे आप दोस्तों, तो आपको पता चलेगा कि जो भी मैं शेयर बोलता हूँ अच्छा खासा रिटर्न वो देता है। और उस पर कुछ लेबल्स मैं बताता हूँ कि इस लेवल के ऊपर खरीदिएगा, इस लेवल या वहाँ नहीं मिलता है तो बॉटम पे कहाँ खरीदना है, ये दोनों लेवल मैं बताता हूँ दोस्तों। कभी-कभी ऐसा होता है कि वो जो ऊपर का लेवल बताया था उसको टच नहीं करता है, उसको ब्रेक नहीं करता है, सस्टेन नहीं करता है और वहाँ से शेयर जो है अच्छा खासा नीचे आ जाता है, तो आपको फंसने से बच जाते हैं। इसलिए मैंने लेवल जो मैं बताता हूँ उस पर भी ध्यान दिया कीजिए। तो चलिए डिस्कस करते हैं। यहाँ पे पहले Greaves Cotton का चार्ट देखेंगे, फिर न्यूज़ देखेंगे और उस न्यूज़ का क्या इफेक्ट होगा वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों कि मैंने ये बताया था कि देखिए यहाँ पे जो है एक आपका 120 के आसपास का मैंने एक आपको बताया था कि यहाँ पे 120 के नीचे शेयर नहीं जाएगा, क्योंकि मैंने बताया था देखिए यहाँ से अभी आप बात करें फरवरी 22 तारीख के बाद से इसने जो है अच्छा रनअप दिखाया था और फिर इस लेवल पे आके एक लेवल था आपका एक सौ सोलह रुपये का, एक सौ सोलह रुपये का ये लेवल जो था बहुत ही क्रूशियल लेवल था। यहाँ पे दो बार इसने टच किया है और दो बार टच करने के बाद क्लोजिंग जो है ऊपर की तरफ हुई है, जो कि एक सौ छब्बीस रुपये के आसपास का था। तो 126 को मैंने मार्क कर दिया दोस्तों, 126 को। अब मैंने जो डिस्कस किया था लास्ट जो ट्रेडिंग सेशन था, मैंने जब ये वाला यहाँ पे 11 तारीख को मैंने वीडियो बनाया था और यहाँ पे मैंने बोला था कि यदि 150 निकलता है, 44 के आसपास ये ट्रेड कर रहा था, मैंने साफ-साफ बोला था कि इस लेवल पे यदि 50 के ऊपर निकलता है तो ही आप कोई पोजीशन बनाइएगा। और देखिए दोस्तों ये जो कैंडल बना था वो इक्यावन बावन के ये तेरह तारीख का 47 के आसपास 48 के आसपास से दोस्तों ये नीचे आ गया था। 12 तारीख की कहानी है, उस दिन मैंने वीडियो बनाया था। और इसके ऊपर चूंकि ये वाला जो कैंडल था इसने सस्टेन नहीं किया था, मैंने बोला था 150 के ऊपर सस्टेन कर जाए तो ही इसमें अपना पोजीशन बनाइएगा। अदरवाइज मैंने दूसरे लेवल बताया था कि इस लेवल को कि आप 136 35 के आसपास आप जो है 35 के आसपास एक पोजीशन बना सकते हैं विथ स्टॉप लॉस 120 का। तो ये लेवल जो है कि इस लेवल से अच्छा खासा यहाँ से नीचे भी आया था, आपको 127 तक के लेवल भी देखने को मिले थे। और यहाँ से देखिए ये शेयर जो है यहाँ से घूम जाता है और यही एक लेवल है जो दोस्तों इस तरह से आपका देखिए यदि चार्ट बनता है तो मैं देख रहा हूँ कि इस तरह से आपका मूव कर रहा है और हाई जो है एक सौ नब्बे रुपये के आसपास का है और वहाँ से शेयर जो है इस लेवल पे है। तो अब ये बात करते हैं यहाँ तक किस लेवल पे जाएगा, क्या होता। देखिए दोस्तों यदि लॉन्ग टर्म होल्ड कर रहे हैं तो ये शेयर बहुत ही अच्छा है और ये जो है आने वाले समय में आपको अच्छा खासा रिटर्न देगा। और ये जो मैं लेवल बता रहा हूँ यहाँ से देखिए दोस्तों यदि 150 ये जो जोन है 150 153 का, ये यदि क्लो ओपन तोड़ देता है तो यहाँ पे यदि कोई फ्रेश एंट्री लेता है तो यहाँ इस लेवल पे ले तो अच्छा खासा यहाँ से 50 के बाद से चालीस रुपये का उसको यहाँ से टारगेट मिल जाएगा आने वाले समय में। और उसमें जो टारगेट रखना चाहिए उनको, फर्स्ट टारगेट जो रखना चाहिए वो आपको मैं बता रहा हूँ एक सौ इकहत्तर का रखना चाहिए। यदि नियर टर्म में इसमें छाल आती है तो वहाँ पे कुछ प्रॉफिट बुक करना चाहिए। और सेकंड टारगेट जो आपका होना चाहिए वो एक सौ पचासी के आसपास, एक सौ अस्सी के ऊपर होना चाहिए। एक सौ, एक सौ बयासी से एक सौ पचासी के बीच में सेकंड टारगेट में आप मुनाफा वसूल कर सकते हैं। और थोड़ा-थोड़ा जैसे दस परसेंट मैं हमेशा बोलता हूँ कि यदि मैं चार शेयर बताता हूँ तो उसमें पाँच पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट कीजिए और उसको देखिए, उसको वॉच करने की कोशिश कीजिए क्या उस तरह से आपका वीकली प्रॉफिट बनता है। आपका ऐसा नहीं हो सकता कि मैंने चार शेयर बोले और चार के चार शेयर आपका आपका स्टॉप लॉस ब्रेक कर दे। आपका वो शॉर्ट टर्म में आप एक सप्ताह होल्ड करेंगे, आपको देखेंगे कि किसी में पाँच परसेंट, किसी में छः परसेंट, किसी में एक परसेंट का लॉस हो रहा होगा, लेकिन ओवरऑल आपको एक प्रॉफिट दिखता है। यही होता है कि आप यदि शॉर्ट टर्म में भी ट्रेडिंग कर रहे हैं तो एक शेयर पर कभी रिलाई नहीं करना चाहिए। हो सकता है मैं greaves Cotton के बारे में बोल रहा हूँ, कल को दो परसेंट चार परसेंट नीचे हो जाए, आपका पूरा पैसा फंस जाता है दोस्तों। तो ये सब चीज़ें नहीं कर करनी चाहिए। आप उस चीज़ को रियलाइज़ कीजिए, हमेशा कैश फ्री होना चाहिए। पच्चीस हज़ार है, पंद्रह हज़ार लगाइए, दस हज़ार अपने पास हमेशा रखिए ताकि आपको अपॉर्चुनिटी मिले तो उसको जो है यूज़ कर पाए। तो ये सारी चीज़ें थी। अब बात कर लेते हैं न्यूज़ की। तो न्यूज़ क्या है दोस्तों, तो न्यूज़ देखिए, मैं पहले भी एक न्यूज़ था वो मैंने बताया था, वो आप एक बार देख लीजिएगा, उससे आप उसमें मैंने पूरे डिटेल में बताया है इसके बारे में।
तो यहाँ देख ले Greaves Cotton announce EV financial through the Greaves Finance. तो ग्रीव्स फाइनेंस के थ्रू जो है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल को फाइनेंस करेगा। ये बहुत अच्छी न्यूज़ है दोस्तों। ऐसे ऐसा क्यों कह रहा हूँ, देखिए कोई भी कस्टमर जब फाइनेंस उस, आ, उस कंपनी की ही लोग करते हैं, मतलब कंपनी ही करती है, तो अच्छा खासा जो है उसकी बिक्री में जंप देखा जाता है, क्योंकि उसको हैसल फ्री जो है एक फाइनेंस मिल जाता है, उसको कहीं और नहीं जाना पड़ता है, एक ही पॉइंट पे जहाँ पे सेल हो रहा है वहाँ पे इजीली जो है कंपनी फाइनेंस कर देती है। तो ये चीज़ें जो है आपका आने वाले समय में इनका जो इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो बिक्री है वो बढ़ जाएगा और उसको वो जो है रिवेन्यू में दिखेगा कि अच्छा खासा रिवेन्यू इनका जनरेट होगा। फाइनेंस के थ्रू भी उनको एक रिवेन्यू जो है मिलता है। तो ये सारी चीज़ें जो है पॉजिटिव होती हैं और अच्छा होता है। देखिए through Greaves Finance electric vehicle buyer across India can expect quick disbursal of multiple retail vehicles finance option. Greaves Cotton, one of the leading and diverse engineering companies, has enhanced easy access to finance financing option for the electric vehicle through its subsidiary Greaves Finance. तो Greaves Finance की सब्सिडरी है और according to the company Greaves Finance will deploy artificial intelligence enable analytics to offer customize retail. ये क्या है भैया, डिप्लॉय आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इनेबल मतलब क्या होता है कि जो भी आपका क्रेडिट स्कोर होता है वो आप ऑटोमेटिक जो है जनरेट हो जाएगा कि हाँ इसको फाइनेंस करना चाहिए नहीं करना चाहिए, जो भी है वो ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो उसमें हैसल फ्री, तो वो सिस्टम खुद ही डिसाइड कर पाएगा कि हाँ इनको फाइनेंस कर देना है। तो डिसबर्स, तो ये क्या करेगा, जल्द से जल्द जो है आपका लोन डिसबर्स हो जाएगा और वो बायर्स जो है आराम से गाड़ी लेके घर जा सकता है। तो ये सब चीज़ें एआई के माध्यम से अच्छा खासा सब डेटा अवेलेबल हो जाता है। और यहाँ पे देखें एम्पियर इलेक्ट्रिक इज रेपली, जो एम्पियर इलेक्ट्रिक का जो एम्बिशन है वो चाहती है कि अच्छा खासा व्हीकल बेचे, वो चाहती है कि लगभग जो है 1 लाख व्हीकल्स का उसने टारगेट रखा है। और उसके लिए क्या कर रहा है, उसके लिए देखिए पाँच लाख पाँच सौ डीलरशिप इसने touch point dealership touch point बनाए हैं ताकि इसके बिक्री में तेजी लाया जा सके। और एम्पियर इलेक्ट्रिक का पेरेंट कंपनी कौन है, Greaves Cotton. तो ये एक इकोसिस्टम बना रहा है, फाइनेंसिंग हो गया, एक ही जगह पे फाइनेंसिंग मिल जाए, फिर जो है आपका डीलर पॉइंट ये सब टच पॉइंट ये सब बना दे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बिक्री कर पाए। और एम्पियर इलेक्ट्रिक जो है रैपिडली जो है एक्सपेंड कर रही है। Greaves Finance is among the first few players in the industry an easy affordable financial ecosystem for the prospective EV buyers with easy approval and quick loan disbursal. Greaves accelerating process of owning personal electric vehicles and becoming a part of EV revolution in the country. Greaves Cotton is the parent company of the Ampere Electric, which is now building a comprehensive ecosystem including electric two-wheelers and three-wheelers. तो आपको पता है ये सारी चीज़ें बनाती है और 1 लाख व्हीकल का, तो ये चीज़ है। और इन्होंने अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट भी कर रखा है, 700 करोड़ का इन्होंने 10 साल के लिए एक इन्वेस्टमेंट किया है ताकि new state of art EV facility जो है तमिलनाडु में रेनीपेट में बनाया जा बनाया जाए। और अर्ली इन जुलाई में क्या हुआ था, the company announce reach 500 touch point across India, जो बताया 350 dealership from Ampere vehicles and 165 dealership from E L E e rickshaw brand. तो आपको पता है ई रिक्शा जो है सबसे ज़्यादा बिकता है और अच्छा खासा जो है रोजगार का अवसर भी देता है, जो कि बिलो पॉवर्टी लाइन है। तो ये चीज़ें जो है बहुत ही आ, अच्छा है इस कंपनी के लिए, आने वाले समय में अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करेंगे, यही मेरा मानना है। तो बाकी आपने को लेवल मैंने दिखा दिया इसमें, और इसको आप एक बार ज़रूर स्टडी कर लीजिएगा और मन में बैठाइएगा कि किस किस लेवल पे आपको क्या करना है। वो चीज़ें हो जाने के बाद जो है आप माइंड मेकअप करके रखिए, ये शेयर अच्छा खासा यहाँ से 190 का टारगेट आपको मिलने वाला है शॉर्ट टर्म में। और ये वीडियो कैसा लगा वो मुझे बताइएगा, और अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।